गणेश, हम सब के आराध्य वो देवता जो सबसे पहले पूजे जाते हैं, वो देव जिन्हें सब चाहते हैं, जो हमारे बीच आकर बसते हैं। कोई गजानन कहता है तो कोई लंबोदर, कोई गणपति कहता है तो कोई गणेश जी। एक बार फिर वो हमारे बीच आ रहे हैं। गणपति बप्पा के जयकारों से आसमान गूंजने जा रहा है। भगवान शिव और माता पार्वती के पुत्र गणेश के पर्व गणेश चतुर्थी की भी अपनी एक कहानी है। कहा जाता है कि माता पार्वती ने जब भगवान गणेश को अपने तन के मैल से बनाया और अपनी सुरक्षा में लगाया तो गणेश जी ने भगवान शंकर का रास्ता रोक लिया था। भगवान शंकर ने गणेश को उद्दंड समझकर उनका गला काट दिया था, जिसे देखकर मां पार्वती दुखी हुई। भगवान शंकर को बात समझ आ गई और उन्होंने एक हाथी के बच्चे का गला गणेश जी से जोड़ दिया। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को गणेश जी को एक नया स्वरूप मिला था। तब से इस दिन गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जाता है। अपनी तीव्र बुद्धि और विवेक के कारण भगवान गणेश को देवताओं में प्रथम पूज्य माना जाता है। हिंदू धर्म में सैकड़ों सालों से गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जा रहा है, लेकिन मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज ने इस पर्व को बड़े पैमाने पर मनाने की शुरुआत की थी। उसके बाद विदेशियों के गुलाम बने भारत में ये परंपरा बंद हो गई। अंग्रेजों की गुलामी के दौर में बाल गंगाधर तिलक ने गणेशोत्सव को लोगों के बीच फिर शुरू किया और उसके बाद से पूरे देश और खास तौर पर महाराष्ट्र में जोरों शोरों से गणेशोत्सव का पर्व मनाया जाता है। महाराष्ट्र में गणेशोत्सव वहां की पहचान बन चुका है। सिर्फ देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से लोग महाराष्ट्र और खास तौर पर मुंबई में गणेशोत्सव देखने आते हैं। गणेश चतुर्थी से मुंबई के अलग अलग इलाकों में लगातार चलने वाली गणेश पूजा की बात ही निराली है। अगर मुंबई के गणेशोत्सव की बात की जाए तो लालबाग, खेतवाड़ी और गिरगांव के गणेश सबसे खास माने जाते हैं। 11 दिनों तक लोग जिस भगवान को पूरी भक्ति से पूजते हैं वो देव उनके घरों में आकर निवास करते हैं। गणेश जी को लोगों के बीच विशेष इसलिए भी माना जाता है क्योंकि वो एक सरल भगवान माने जाते हैं। एक सामान्य से चूहे की सवारी करने वाले गजानन सिर्फ मोदक और लड्डुओं के भोग से प्रसन्न हो जाते हैं। बड़ों के विघ्नहर्ता और बच्चों के बाल गणेश 11 दिनों तक लोगों के बीच परिवार के किसी बड़े और एक मुखिया की तरह विराजित होते हैं।
इन 11 दिनों के बाद उनके जल्दी आने की प्रार्थना और नारों के साथ गाजे बाजे के बीच किसी अपने की तरह लोग उन्हें विदा करने निकलते हैं। आज के ज़माने की भव्यता और आधुनिकता का असर भगवान गणेश पर भी हुआ है। आसानी और सुंदरता के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस से लेकर ऐसी चीज़ों से गणेश प्रतिमाएं बनने लगी हैं जो पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाती हैं। लेकिन जिस ईश्वर का चेहरा और वाहन ही प्रकृति को साथ लेने का प्रतीक हो, वो लोगों को पर्यावरण के नुकसान का संदेश नहीं देते। इसीलिए विवेक के इस देवता से समझकर लोगों ने ईश्वर और उनकी बनाई प्रकृति का भी ध्यान रखना शुरू कर दिया है। आज कई जगहों पर हमें इको फ्रेंडली गणेश देखने को मिलते हैं, तो कहीं उनका विसर्जन किसी तालाब, नदी या समंदर में करने से बचा जाता है। इन तरीकों को अपनाकर ही तो ईश्वर की सच्ची पूजा की जा सकती है। जो खुद किसी नियम की जगह सामान्यता को मानते हों, उन्हें पूरे आदर सम्मान के साथ पूजना उनके प्रति सच्ची श्रद्धा दिखाने का ही तो तरीका है।